मेरे यूट्यूब पेज एस्ट्रोनेश पर आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं नरेश कुमार। सबसे पहले उन दर्शकों का शुक्रिया जिन्होंने पेज को सब्सक्राइब किया है, पेज के वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं और वीडियोस को शेयर कर रहे हैं। आज बात करेंगे शनिदेव की। शनिदेव वक्री होने जा रहे हैं और ये वक्र अवस्था शुरू होगी 17 जून को। 17 जून से लेकर 4 नवंबर तक लगभग 140 दिन के पीरियड के लिए शनि वक्री रहेंगे। ज्योतिष में आपने YouTube पर बहुत सारे वीडियोस आप देखेंगे कि वक्री हो गए हैं, इसका ये रिजल्ट आएगा, वक्री हो गए हैं आपके लिए बुरा हो जाएगा, आपके लिए अच्छा हो जाएगा। लेकिन आपको ये कोई नहीं बताएगा कि वक्री आखिर होता क्या है, या बहुत कम एस्ट्रोलॉजर आपको बताएंगे कि वक्री अवस्था क्या होती है, प्लेनेट की क्या पोजीशन होती है। अब जानकर हैरान हो जाएंगे कि शनि एक दिन वक्री नहीं हो रहे या एक साल वक्री नहीं हो रहे, ये हर साल वक्री होते हैं। प्लानिटरी पोजीशन जो है हमारी, जो हमारा ब्रह्मांड है या जो हमारे प्लैनेट्स का साइकिल है, उसके मुताबिक जो इनर साइकिल के प्लैनेट हैं या आउटर साइकिल के प्लैनेट हैं, दोनों की अलग अलग अवस्था है वक्री होने की और मार्गी होने की। जैसे दो ग्रह हैं जो सूर्य के बिल्कुल करीब हैं, बुध है, उनमें शुक्र है। बुध 27 डिग्री से ज़्यादा दूर नहीं जाता सूर्य से, और शुक्र 47 डिग्री से ज़्यादा दूर नहीं जाता शुक्र से। यानी कि ये कभी भी प्लैनेट ये प्लैनेट कभी भी आपकी कुंडली में सूर्य के सामने नहीं आ सकते। जैसे ही ये 27 डिग्री दूर जाएंगे या 47 डिग्री दूर जाएंगे, ये वक्र अवस्था में आ जाएंगे। यानी कि वक्री कौन कौन होता है? सूर्य और चंद्रमा वक्री नहीं हो सकते, क्योंकि इन्हीं दो प्लैनेट्स के मुताबिक हमारे कैलेंडर बनते हैं या हमारी तिथियां, जो देसी महीने की तिथियां, वो तय होती हैं। और चंद्रमा वक्री नहीं होते, राहु केतु हमेशा वक्री रहते हैं। तो वक्री कौन कौन हो सकता है? वक्री शनि हो सकता है, वक्री मंगल हो सकता है, वक्री गुरु हो सकता है, वक्री शुक्र हो सकता है, वक्री बुध हो सकता है। तो ये पांच प्लैनेट वक्री हो सकते हैं। बुध साल में 89 डेज, लगभग 90 दिन के आसपास वक्री रहते हैं। मंगल की भी यही अवधि है, 75 से 80 दिन के आसपास मंगल जो है वो वक्री रहते हैं। शुक्र लगभग 45 दिन के आसपास वक्री रहते हैं साल में। गुरु जो है वो 4 महीने, यानी कि एक साल का करीब एक तिहाई हिस्सा गुरु जो है वो वक्री रहते हैं। शनि लगभग 4.5 महीने, 135 से लेकर 140 दिन का पीरियड है जब शनि वक्री होते हैं। अब वक्री अवस्था में मीन मान लीजिए कोई व्यक्ति एक जन्म ले रहा है जब शनि वक्री है, गुरु वक्री है और मंगल भी वक्री है, और ये वक्र अवस्था सामान्य तौर पर जो होती है वो जून के महीने से ही शुरू होती है। जब सूर्य ग्रहण लग जाता है, प्लैनेट्स की पोजीशन ऐसी हो जाती है कि वो सूर्य से दूर चले जाते हैं काफ़ी, तो ये स्थिति आती है कि प्लैनेट्स वक्री हो जाते हैं। एक टाइम पे आप देखेंगे कि 6 प्लैनेट वक्री हुए होंगे मीन ब्रह्मांड में। जैसे सूर्य के सामने आएंगे तो हम, मैं यूरेनस प्लूटो की भी बात कर रहा हूँ, मंगल, शनि, गुरु, बुध एक ही वक्त पर वक्री होंगे, और कई कुंडलियां हम देखते हैं जिनमें चार चार प्लैनेट वक्री होते हैं। तो ये एक सामान्य घटना है, खगोलीय घटना है, लेकिन इसके रिजल्ट्स क्या निकलते हैं, astrology इसको कैसे लेती है वो भी आपको बताएंगे। वक्री अवस्था में जब प्लैनेट होता है तो ऐसा लगता है कि आपको प्लैनेट पीछे की तरफ जाता हुआ नजर आता है, जबकि वो अवस्था दिखती है, होती नहीं है। मीन प्लैनेट की मूवमेंट वैसी लगता है कि जैसे किसी ने कार के ऊपर हैंड ब्रेक लगा दी और कार को आप ड्राइव कर रहे हो लेकिन वो आगे नहीं जा रही, इस तरह की पोजीशन हो जाती है। और होता क्या है कि जो वक्री प्लैनेट है उसका चेष्टा बल बढ़ जाता है। जब हम कुंडली देखते हैं तो उसमें दिग्बल देखते हैं, स्थान बल देखते हैं, काल बल देखते हैं, चेष्टा बल देखते हैं। छह तरह के बल को मिलाकर प्लैनेट की स्ट्रेंथ जो है वो तय की जाती है। इसमें चेष्टा बल बढ़ जाता है, यानी कि कोई भी प्लैनेट जो वक्री है वो अपना फल करने की, चाहे वो अच्छा है चाहे वो बुरा है, उसकी चेष्टा बढ़ जाती है। जब बढ़ जाती है तो निश्चित तौर पर आपका, आपके ऊपर उसका असर नजर आता है। तो शनिदेव जब वक्री होंगे तो क्या स्थिति रहेगी, कौन सी राशि के लिए अच्छा फल देंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे। अब बात करेंगे धनु राशि के जातकों की। धनु राशि के जातकों के लिए शनि का वक्री होना क्या परिणाम लेकर आएगा। धनु राशि के जातकों के लिए शनि का ये जो गोचर है वो शुभ गोचर है, क्योंकि शनि धनु राशि के जातकों के लिए तीसरे भाव से गोचर कर रहे हैं। और यदि आपकी कुंडली में महादशा अच्छी चल रही है, शनि आपकी कुंडली में केंद्र स्थान में है या त्रिकोण स्थान में है, यानी कि नौवें या पांचवें भाव में है या केंद्र के स्थानों में है, मारक स्थान छोड़कर सप्तम मारक होता है, यानी कि चौथे दसवें लगन या पंचम या नवम में है, तो निश्चित तौर पर आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और शनि सडन से रिजल्ट करते हैं जब वक्री अवस्था में होते हैं। कोई भी प्लैनेट जब वक्री होता है तो वो आपको जो जो रिजल्ट है वो ज़्यादा स्पीड से देने की चेष्टा करता है, अचानक से आपको नतीजे देखने को मिलते हैं। तो शनि चूंकि आपकी कुंडली में धन स्थान के स्वामी हैं तो निश्चित तौर पर आपको फल अच्छे मिलेंगे। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि शनि आखिर करेंगे क्या। यदि आपकी कुंडली में शनि अच्छे चल रहे हैं, यानी कि पंचम या नौवें भाव में है और शनि की महादशा जो है वो आपके ऊपर चल रही है, तो शनि दूसरे भाव के फल निश्चित तौर पर करेंगे। हालांकि दूसरा स्थान मारक स्थान भी होता है, लेकिन शनि अच्छे प्लेस्ड हैं, यदि नौवें भाव में प्लेस्ड हैं तो नौवें भाव के भी फल करेंगे, या पंचम में बैठे हैं तो पंचम के भी फल करेंगे। तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो यह है कि धन की वृद्धि कर देंगे। आप ये जो धनु राशि के जातक हैं, इन्होंने शनि के साढ़े सात साल बिताए हैं। अभी अभी शनि की जो साढ़े सात ही खत्म हुई है, तो निश्चित तौर पर अगला फेज जो है वो ये जो गोचर चल रहा है ये शुभ गोचर है, और शुभ गोचर में शनि का वक्री हो जाना बहुत अच्छा है। और धन स्थान के परिणाम के रूप में क्या होगा, आपके धन में वृद्धि करेंगे, यानी कि इनकम के नए सोर्स खुल सकते हैं। पैसा यदि कहीं पे अड़ा हुआ है तो वो वापस आ सकता है। दूसरे भाव से और क्या देखा जाता है, कुटुंब देखा जाता है, यानी कि कुटुंब के परिणाम जो हैं वो कुटुंब वाले भाव के परिणाम जो हैं वो आपके लिए अच्छे हो जाएंगे, यानी कि आपका रिलेशनशिप आपके फैमिली के साथ, यदि आप मैरिड हैं तो आपके इन लॉज के साथ आपका रिलेशनशिप अच्छा हो जाएगा। यदि कन्फ्लिक्ट चल रहा है कहीं मैरिज में, कहीं प्रॉब्लम आ रही है, तो वहाँ पर स्थितियाँ थोड़ी सी बदलनी शुरू हो जाएंगी। हो सकता है हो सकता है कि यहाँ पर रिकनसाइल की तरफ चीज़ें चलनी शुरू हो जाएं।
तो दूसरे भाव से संबंधित चीज़ें आपको बहुत अच्छे फल देंगी। दूसरे भाव से क्या देखा जाता है, ईटिंग हैबिट्स देखी जाती है। कई बार हम बहुत गलत आदतों के शिकार होते हैं खाने पीने के मामले में। कुछ लोग नशा करना शुरू कर देते हैं, कुछ लोग ड्रिंक करना शुरू कर देते हैं, कुछ लोगों की ईटिंग हैबिट्स ऐसी हो जाती हैं कि बाहर का ही खाना शुरू कर देते हैं लगातार। तो वो चीज़ें अब धीरे धीरे आपको जो है वो थोड़ा समझ आएगी, थोड़ा सा आप खुद रियलाइज़ करेंगे कि चीज़ें ऐसे नहीं चलेंगी और आप अपनी ईटिंग हैबिट्स के ऊपर भी इस अवधि के दौरान कंट्रोल कर सकते हैं। कई बार हम रेजोल्यूशन ले लेते हैं नए साल के दिन कि आज से हमने ये नहीं खाना, या बर्थडे के दिन आज से हमने वो नहीं खाना, या हमने ये कंट्रोल करना है, लेकिन वो हो नहीं पाता। पर जब टाइम आता है तो ऐसी चीज़ें अपने आप ही हो जाती हैं। कुछ लोग अचानक से ड्रिंक करना छोड़ देते हैं, कुछ लोग अचानक से स्मोकिंग करना छोड़ देते हैं। तो ये समय अब आपके लिए आ गया है। यदि आप धनु राशि के जातक हैं और आप छोड़ना चाहते हैं, आप आपके अंदर से बार बार आवाज़ आती है कि मुझे ये चीज़ कर देनी चाहिए, लेकिन आप कर नहीं पा रहे हैं, तो ये समय ऐसा रहेगा साढ़े चार महीने का, जब यदि आप प्लेज करेंगे कि मैंने ये चीज़ करनी है तो आप वो कर लेंगे, क्योंकि वो ईटिंग हैबिट वाला भाव उसके आपको अच्छे परिणाम निश्चित तौर पर मिलने शुरू होंगे। धन में वृद्धि होगी, कुटुंब के साथ आपका अच्छा रिलेशनशिप हो जाएगा, आपके ईटिंग हैबिट्स में कंट्रोल में आ सकती हैं। ये चीज़ें आपको शनि की वक्र अवस्था में देखने को मिलेंगी। शनि की जो दूसरी राशि पड़ी है यानी कि कुंभ राशि, जहां से मूल त्रिकोण राशि जिसको बोलते हैं, जहां पर शनि इस समय खुद गोचर कर रहे हैं, वो है पराक्रम का भाव। तीसरा भाव भाइयों से जुड़ा हुआ भाव होता है, ये पराक्रम का भाव होता है। तो ब्रदर्स के साथ रिलेशनशिप अच्छी हो सकती है, आपकी जो डिसीजन मेकिंग है वो अच्छी हो सकती है, फैसले थोड़े से कन्विक्शन के साथ ले सकते हैं आप। यानी कि कई बार ऐसा होता है कि हम कोई फैसला लेते हैं, हम हम डोलड्रम में होते हैं, कन्फ्यूज़न होते हैं, कन्फ्यूज़न होती है थोड़ी कि मुझे ये चीज़ करनी चाहिए या ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। लेकिन जब शनि का वक्री अवस्था में आएंगे, जब शनि इस भाव से गोचर कर रहे हैं, शुभ गोचर में हैं, तो आप पूरी कन्विक्शन के साथ फैसला लेंगे कि मुझे ये करना है तो करना है, ये चीज़ नहीं करनी है तो नहीं करनी है। भले ही वो मामला रिलेशनशिप का हो, भले ही वो मामला कारोबार से जुड़ा हो, भले ही वो मामला आपकी जॉब से जुड़ा हुआ हो, या जीवन के कोई किसी अन्य पहलू से जुड़ा हुआ फैसला हो, आप निश्चित तौर पर उसके आ, उसके जो फैसले लेंगे पूरी कन्विक्शन के साथ लेंगे। तो धनु राशि के लिए शनि का वक्री होना 17 जून से लेकर 4 नवंबर तक बहुत अच्छा साबित होने जा रहा है, क्योंकि शनि शुभ गोचर में है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा इस पर कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। यदि ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए, शेयर ज़रूर करिए और लाइक ज़रूर करिए। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।